Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter Everyday. BEd में 100 में 100 लाने का फॉर्मूला, ये कुछ ऐसे स्टेप्स आज मैं आपको देने वाला हूं जो डेफिनेटली आपको बीएड में 100 में 100 मार्क्स दिलाने का दावा करेंगे। फॉलो these steps, क्या रहेंगे वो स्टेप्स, इनको जान लेते हैं। टाइम मैनेजमेंट, अब आप कहेंगे सर टाइम मैनेजमेंट तो आप बता चुके हैं, लेकिन आज मैं उसको और बेहतरीन तरीके से कुछ अलग ढंग से बताने का प्रयास करूंगा। Attempt question paper in sequence, paper को एक सीक्वेंस में किस तरीके से सॉल्व करना है। Don't worry about tough one, अगर पेपर में आपका टफ क्वेश्चन आ जाता है तो उसको कैसे हम लिख सकते हैं, क्या तरीका अपनाएंगे कि टफ से टफ क्वेश्चन को भी आसान करके हम उसको लिख सकते हैं। यूज इजी लैंग्वेज, पेपर में किस तरीके की भाषा का यूज करें कि एग्जामिनर पर अच्छा इंप्रेशन पड़े और वो हमें बेहतरीन से बेहतरीन मार्क्स देने पर मजबूर हो जाए। Long and short question page limit, तो ये हमारे कुछ 5 स्टेप्स हैं, इनको वन बाय वन करके मैं आपको डिटेल में समझाने का प्रयास करूंगा। जो भी स्टूडेंट क्लास में लास्ट तक बना रहेगा डेफिनेटली वो 100 में 100 लाने का हकदार होगा। दोस्तों, हमारे टीचर्स और पेरेंट्स हमेशा ये बोलते रहते हैं कि पढ़ो, पढ़ाई करो और अच्छे नंबर लाओ, लेकिन कोई भी इस टॉपिक पर बात ही नहीं करता कि पढ़ाई करने के बाद जो नॉलेज हमें मिल रहा है उसे एग्जाम में अच्छे से कैसे डिलीवर करें। टीचर्स भी केवल पढ़ाई के ऊपर फोकस करने का ही बोलते हैं कि focus on your study, concentrate on your study, लेकिन बैटलफील्ड यानी कि जो युद्ध का मैदान एग्जामिनेशन हॉल है उसमें पेपर कैसे अटेम्प्ट करना चाहिए, किन किन बातों का ध्यान रखते हुए पेपर अटेम्प्ट करना चाहिए, ये बहुत कम ही लोग बताते हैं। इसका रिजल्ट ये रहता है कि बहुत ज़्यादा पढ़ाई करने के बावजूद भी स्टूडेंट्स को कम मार्क्स से ही संतुष्ट होना पड़ता है। पढ़ना जितना जरूरी है उतना ही जरूरी ये जानना भी है कि पढ़ा हुआ आखिर एग्जाम में डिलीवर कैसे करें। अगर आपको ये मालूम है कि एग्जाम में पेपर कैसे अटेम्प्ट करना चाहिए, किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, कौन सी गलतियां नहीं करनी चाहिए, तो आप अपने से ज़्यादा पढ़ने वाले स्टूडेंट्स को भी पीछे छोड़ सकते हो, उनको भी पछाड़ सकते हो। बहुत सारे स्टूडेंट्स एग्जाम खत्म होने के बाद अक्सर ये कहते हुए मिल जाते हैं कि यार मुझे तो पूरा पेपर आता था लेकिन टाइम ही नहीं मिला, यार वो 10 नंबर का जो क्वेश्चन था मैंने पूरा पढ़ा ही नहीं, जल्दबाजी में मुझसे आता हुआ क्वेश्चन भी गलत हो गया। आप एग्जाम में ये सारी गलतियां ना करो, इसलिए मैं ये वीडियो लेकर के आया हूं। एग्जाम में पेपर अटेम्प्ट करने की प्रॉपर स्ट्रेटजी क्या हो सकती है, उसी के ऊपर आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो क्या है वो टिप्स जो आपके एग्जाम में रामबाण सिद्ध होगी, जानने के लिए बने रहना वीडियो को अंत तक। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। सबसे पहला हमारे सामने है टाइम मैनेजमेंट। फ्रेंड्स, एग्जाम खत्म होने के बाद बहुत सारे स्टूडेंट्स अक्सर ये कहते हुए मिल जाते हैं कि यार थोड़ा सा समय और होता तो पेपर कंप्लीट हो जाता, टाइम की कमी की वजह से मेरे 3 आते हुए क्वेश्चंस छूट गए। दरअसल ये टाइम की कमी से नहीं होता है, ये होता है उनकी लापरवाही की वजह से। हर स्टूडेंट्स को पेपर कंप्लीट करने के लिए एक बराबर टाइम मिलता है, एक समान ही समय मिलता है, लेकिन कुछ स्टूडेंट्स उस गिवन टाइम में पेपर कंप्लीट कर पाते हैं। टाइम मैनेजमेंट से संबंधित ये गलती अच्छे अच्छों को ले डूबती है। स्टार्टिंग के जो शॉर्ट क्वेश्चंस होते हैं उनका आंसर तो स्टूडेंट्स बहुत बढ़ा चढ़ा कर लिख देते हैं, और बाद में आते हैं लॉन्ग क्वेश्चंस पे जिनमें डिटेल में आंसर लिखना होता है, उनको 1 या 1.5 पेज में निपटा देते हैं। या तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ये सोचकर भी टाइम बर्बाद करते हैं कि मुझे सेक्शन बी का फोर्थ क्वेश्चन नहीं आता, यार अब मैं क्या करूं। पूरे पेपर में 20 क्वेश्चंस हैं और अगर उसे 4 क्वेश्चन नहीं आते हैं तो स्टूडेंट्स उन आते हुए क्वेश्चंस के बारे में नहीं सोचेगा, बल्कि उन क्वेश्चंस के बारे में सोचेगा जो उसे नहीं आते हैं, जिसके कारण उसके आते हुए क्वेश्चंस में भी वो अपना 100% नहीं दे पाता है। वो ठीक इसी तरह से छोटी छोटी गलतियों के कारण सही से टाइम मैनेज नहीं कर पाता है, उससे टाइम मैनेज नहीं हो पाता है और पेपर समय पर कंप्लीट नहीं हो पाता है। अब इस प्रॉब्लम का केवल एक ही सॉल्यूशन है। क्या सॉल्यूशन है? किसी भी क्वेश्चन को जरूरत से ज्यादा समय मत दो। किसी भी क्वेश्चन को जरूरत से ज्यादा समय नहीं देना है। ये कभी मत करना कि यार चलो बाद में टाइम कवर कर लूंगा, इस क्वेश्चन में ज्यादा टाइम दे देता हूं, बाद में कुछ भी कवर नहीं होने वाला है। अगर आपका पेपर 80 नंबर का है और पेपर खत्म करने के लिए 3 घंटे यानी कि 180 मिनट मिले हैं, तो आपको 160 मिनट में ही पेपर खत्म करना होगा। यानी एक नंबर के लिए आपके पास लगभग 2 मिनट हैं। 5 नंबर का क्वेश्चन है तो उसे 10 मिनट से ज्यादा मत दो, 10 मिनट में उस क्वेश्चन को कंप्लीट करने की कोशिश करो। अगर आप घर पर ज़्यादा से ज़्यादा सैंपल पेपर सॉल्व करते हैं, प्रीवियस ईयर से सॉल्व करते हैं, तो इससे भी एग्जाम में पेपर समय पर खत्म करने में बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी आपको। आप घर पे 3 घंटे का टाइमर लगा के previous year question paper solve करें, जिससे कि आपको ये टाइम मैनेजमेंट वाली जो समस्या है वो आपकी पूरी तरीके से खत्म हो जाए।
अब हम बात करेंगे attempt question paper in sequence. Friends, मैं आपसे एक क्वेश्चन करता हूं। मान लो आप कॉपी चेक कर रहे हो और आपके पास दो बच्चों की आंसर सीट्स हैं। पहले स्टूडेंट्स ने उल्टा सीधा कभी पहला क्वेश्चन कर दिया तो कभी पांचवा सॉल्व कर दिया, क्वेश्चन सीक्वेंस में अटेम्प्ट नहीं कर रखे हैं और ना ही उस स्टूडेंट की हैंडराइटिंग अच्छी है। और दूसरी तरफ दूसरे स्टूडेंट की कॉपी नीट एंड क्लीन है और सारे क्वेश्चंस सीक्वेंस में सॉल्व किए हैं, आंसर्स में इंपॉर्टेंट लाइंस को और कीवर्ड्स को अंडरलाइन करके रखा है, जो डेफिनेशंस हैं उनको इन्वर्टेड में बंद किया हुआ है। आप दोनों में से किसे ज़्यादा नंबर देना चाहोगे बताओ? ऑब्वियसली दूसरे स्टूडेंट को। काम आपको ज़्यादा पसंद आएगा दूसरे स्टूडेंट का, आप उसे ज़्यादा नंबर देने की कोशिश करोगे। इसीलिए आपको भी पेपर जितना हो सके सीक्वेंस में और अच्छी हैंडराइटिंग में अटेम्प्ट करने की कोशिश करनी है। जहां तक हो सके कोशिश करना कि सीक्वेंस ना टूटे। इसके अलावा स्टार्टिंग के 5-7 क्वेश्चंस में तो अपनी राइटिंग अच्छी ही रखना, बेहतरीन। बाद में एग्जामिनर को अपना असली रूप दिखा देना आखिरी में, जो कि हर एक स्टूडेंट करता है। नेक्स्ट स्टेप हमारे सामने है don't worry about tough one. Friends, ये तो यूनिवर्सल ट्रूथ है, सार्वभौमिक सत्य है कि पेपर में कोई ना कोई क्वेश्चन तो ऐसा होगा ही जो आपको नहीं आता होगा। ऐसे में बहुत सारे स्टूडेंट्स डर जाते हैं, घबरा जाते हैं, जिनका असर उन क्वेश्चंस पर भी दिखाई देता है जो उन्हें अच्छे से आते हैं। क्वेश्चंस ना आने पर घबराओ मत। अगर कोई क्वेश्चन टफ है तो वो बेशक सबके लिए है कि आपके अकेले के लिए टफ आया है, वो तो सबके लिए टफ है, सिर्फ आपके लिए नहीं है। इसीलिए अपने आप को शांत रखो और टफ क्वेश्चंस से घबराओ नहीं। हर पेपर में 2-3 टफ क्वेश्चंस तो होते ही हैं जो बहुत कम स्टूडेंट्स ही सॉल्व कर पाते हैं। आपको उन कठिन क्वेश्चंस के अलावा जिनमें भी आंसर्स अच्छे से आपको आते हैं, मालूम है, उन्हें पहले अटेम्प्ट करना है। उन क्वेश्चंस में अपना 100% देना है। टफ क्वेश्चंस के पीछे नहीं पड़ना है। अगर नहीं आता है तो कोई बात नहीं है, वो तो सबके लिए टफ है। अरे जो आता है उसमें तो अपना 100% देने की कोशिश करो, उसको तो बेहतर और बेस्ट बनाओ। नेक्स्ट हमारा पॉइंट होगा यूज इजी लैंग्वेज, यानी कि आसान से आसान भाषा का यूज करना है। आपको फैंसी वर्ड्स यूज नहीं करने हैं, जितनी आसान भाषा में लिख सकते हो लिखो। कठिन शब्द नहीं लिखने हैं जिनका मतलब एग्जामिनर को खुद ना आता हो। ऐसे शब्द स्टूडेंट्स यूज कर देते हैं, एग्जामिनर खुद कंफ्यूज हो जाता है। ऐसी चीजों से बचिए, आसान से आसान भाषा का प्रयोग करेंगे, आंसर को अपनी भाषा में कन्वे करने की कोशिश करें, अपनी भाषा में लिखने का प्रयास करें, किताबी रट्टू तोता वाली भाषा ना लिखें तो ज़्यादा बेहतर है। एग्जामिनर भी समझेगा कि बच्चे को नॉलेज है, उसने बात को अपनी लैंग्वेज में कहा है, अपनी भाषा में उसने बात कहने की कोशिश की है। इसीलिए यूज इजी लैंग्वेज, आसान से आसान भाषा का प्रयोग करिए। डियर फ्रेंड, आज का last step, long and short questions page limit. ये तो पता होना चाहिए कि लॉन्ग क्वेश्चन को कितने पेज में लिखना है, शॉर्ट क्वेश्चन को कितने पेज में लिखना है। स्टार्टिंग में, शुरुआत में क्या होता है, स्टूडेंट को खूब एकदम से जोश आ जाता है, धर के उसने शॉर्ट क्वेश्चन को पूरा फैला के लिख दिया और जब टाइम नहीं बचा तो लॉन्ग क्वेश्चन को एक पेज में निपटा दिया। What is this, ये क्या है दोस्तों? यह बहुत ही अहम पॉइंट है। मोस्टली स्टूडेंट यह नहीं जानते हैं कि शॉर्ट क्वेश्चन को कितने पेज में लिखना है और लॉन्ग क्वेश्चन को कितने पेज में लिखना है। आज मैं आपको बता देता हूं, जो शॉर्ट क्वेश्चन हो उसको आप 1.5 से 2 पेज में निपटा देंगे। अगर क्वेश्चन आपका 4 नंबर का है तो उसको आप क्या करेंगे, 1.5 से 2 पेज के अंदर खत्म करेंगे। और अगर लॉन्ग क्वेश्चन आपका 8 से 10 या 12 नंबर का है तो उसको आप 4 से 4.5 या फिर 5 पेज के अंदर निपटाने का प्रयास करेंगे। प्यारे दोस्तों, अब हम आते हैं कंक्लूजन पर। सारांश क्या निकला इस वीडियो का? सारांश ये निकला कि हमको टाइम मैनेजमेंट आना चाहिए, attempt question paper in sequence, paper को सीक्वेंस में सॉल्व करें। Don't worry about tough one, जो भी टफ क्वेश्चंस हैं उनके प्रति हम परेशान ना हो, क्योंकि टफ तो सबके लिए टफ है, है ना। तो हमें क्या करना है कि जो हमें क्वेश्चंस आते हैं उनमें हम अपना 100% देने का प्रयास करें और उनको और बेहतर तरीके से लिखें। यूज इजी लैंग्वेज, कोशिश कीजिए कि जो भी आपने बुक में इजी नोट्स में पढ़ा है उसको एग्जाम में अपनी भाषा में डिलीवर करने की कोशिश करें। लॉन्ग और शॉर्ट क्वेश्चंस की पेज लिमिट रखिए कि लॉन्ग क्वेश्चंस को कितना टाइम देना है, शॉर्ट क्वेश्चंस को कितना टाइम देना है। प्यारे दोस्तों, क्लास कैसी रही कमेंट करके जरूर बताइए। मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में। अगर आपने मुझे मेरे दूसरे चैनल पर फॉलो नहीं किया है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप मुझे वहां भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you.